अगर आपको ये आर्टिकल आपको अच्छा लगे तो और लोगे के साथ सेयर करें मक्का में एक मर्तबा ऐसा जमाना आ गया था चारो तरफ सूखा पड़ गया था उस वक्त मक्का में पानी की कमी हो गई थी यानि के मक्का में बारिश नहीं आ रही थी उस वक्त अलाह के नभी पैगंबर हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लाहों अलैही वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ नौ साल की थी उस जमाने में मक्का में यह रिवाज था कि मक्का के लोग अगर कोई काम करना चाहते तो ए बड़ा सा बरतन लाते और उसको किसी जानवर के खून से भर देते थे और फिर उस खून से भरे हुए उस बरतन में मक्का के बड़े बड़े लोग बड़े बड़े सरदार अपना हाथ दुबा कर उस काम को करने की कसम खाते जब मक्का में बारिश आना बंध हो गई तो मक्का के लोगों ने एक बड़ा सा बरतन मंगवाया और उसको खून से भर लिया और फिर मक्का के बड़े-बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बरतन में अपने हाथ डुबोए और कसम खाने लगे और कहने लगे के मक्का में पानी की कमी आ गई हमारे बच्चे मर रहे हैं, हमारे जानवर मर रहे हैं, इसलिए हम सब कसम खा आज रात हम सब काबा के पास आएंगे और काबा की दिवार को पकड़े रखेंगे ऐसे विडियो देखने के लिए लाइक और सब्सक्राइब जरूर करेना और उस वक्त तक काबा की दिवार को पकड़े रखेंगे जब तक बारिश नहीं आ जाती अगर पानी नहीं आया तो हम सब लोग वहां मर जाएंगे मगर काबा की दीवार को नहीं छोडेंगे इस तरह से मक्का के बड़े बड़े लोगों ने उस खून से भरे हुए बरतन में अपना हाथ डुबो कर ये कसम खाली और फिर सबने ये मसौरा किया की आज आधी रात को सब को काबा के पास पहुँचना है और काबा की दीवार को पकड़ कर उपर वाले से बारिश की मदद मांगनी है पानी मांगना है अब आधी रात का वक्त हो गया मक्का के बड़े बड़े लोग जिनोंने कसम खाई थी सब के सब काबा के पास पहुँचने लगे इन लोगोंने यानिके इन्होंने खून से भरे बरतन में अपना हाथ डुबोकर कसम खाई थी उनमें अलाह के प्यारे नबी हजरत मुहम्मद मुस्तफा सललाहो अलैही वसलम के चाचा अब्बु तालिब भी मौजूद थे अब जैसे ही आधी रात का वक्त हुआ तो आपके चाचा अब्बु तालिब भी अपने घर से निकलने लगे और काबा के पास जाने लगे उस वक्त अल्लाह के नभी हजरत मुहम्मद मुस्तफा सलल्लाहु अलैही वसल्लम की उम्र मुबारक सिर्फ नौ साल की थी जब तो आप अपने चाचा अब्बू तालिब के पास पहुँचे और कहने लगे ये चचा जान आप कहा जा रहे हो तो चाचा जान कहने लगे ए मेरे भतीजे क्या तुम्हें मालूम नहीं है हमारा मक्का सुखा पड़ा है मक्का में पानी की कमी है इसलिए हम सबने खून में अपना हाथ डुबो कर ये कसम खाई है कि जब तक मक्का में पानी नहीं आएगा तब तक हम काबा की दिवार को की उम्र महस 9 साल की थी अपने चाचा अब्बू तालिब से कहने लगे आप मुझे भी लेकर चलो ना ये सुनकर चाचा कहने लगे नहीं मेरे बेटे नहीं वहां तो सब मक्का के बड़े बड़े लोग जमा होंगे अगर मैं बच्चे को साथ लेकर गया तो वो लोग मुझ रहने लगे चाचा हा मुझे भी साथ लेकर चलो ना अगर उन लोगों ने मुझे वहां रहने दिया तो ठीक है वरना मैं वहां से वापस आ जाऊंगा आपके चाचा अबु तालिब आपसे बहुत मुहबबत करते थे आपको अपना बेटा समझते थे इसलिए अबु तालिब आपको अपने साथ ले जाने के लिए तयार हो गए इस तरह से अल्लाह के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद सल्लाहु अलैही वसल्लम भी अपने चाचा अब्बू तालिब के साथ काबा के पास पहुँच गए अब मक्का के सारे बड़े-बड़े लोग काबा के पास जमा हो गए कुल मिला कर 32 लोग जमा हो गए जिन्होंने खून से भरे हुए बर्तन में अपने हाथ दुबो कर कसम खाई थी अब जब मक्का के लोगों को ये मालूम चला के मक्का के बड़े-बड़े लोगों ने पानी लाने की कसम खाई है और वो उस वक्त मक्का की दिवार को पकड़े रखेंगे के जब तक पानी नहीं आ जाता तो यह सुनकर मक्का के लोग भी काबा की तरफ जाने लगे जिन्में औरतें बच्चे बूढे सभी शामिल थे डौट काबा के आसपास का सारा मैदान लोगों से भर गया था वो 32 लोग जिन्होंने कसम खाई थी वो काबा के बिलकुल पास में खड़े हो गए अब्बू तालिब के साथ उनका भतीजा हजरत मुहम्मद सलल्लाहो अलैही वसल्लम भी काबा के पास खड़े हो गए जब उन लोगोंने बच्चे को अपने पास खड़ा हुआ देखा तो वो सारे लोग अब्बू तालिब को आख निकाल कर देखने लगे और कहने लगे ये अब्बू तालिब इस बच्चे को साथ लेकर क्यों आय हो क्या तुम्हें मालूम नहीं हम मक्का के बड़े बड़े लोग है और हम सबने खुन में अपना हाथ धोकर कसम खाई है इसलिए इसलिए हम बारिश मांगेंगे इस बच्चे का यहाँ पर कोई काम नहीं ये सुनकर अब्बू तालिब ने कहा है मेरे भतीजे मुहम्मद ﷺ जाओ और जाकर पीछे बैठ जाओ इतना सुनते ही प्यारे नभी हजरत मुहम्मद मुस्तफा ﷺ पीछे जाकर बैठ गए उसके बाद उन 32 के 32 लोगों ने काबा की दीवार को पकड़ा और सब के सब एक साथ कहने लगे काबा को पैदा करने वाले पानी बरसा दे इस तरह से करते करते पूरी रात गुजर गई और सुभा हो गई मगर पानी नहीं आया बारिश नहीं आई सुभा के बाद सुरज सर पर आ गया और ये लोग वैसे ही पानी मांगते रहे कहते रहे कि एक काबा को पैदा करने वाले पानी बरसा दे मगर पानी नहीं आया अब आसमान भी गर्म हो चुका था, दिन भी तपने लगी थी काबा की दीवारे भी गर्म हो चुकी थी मगर 32 के 32 लोग वैसे की पानी मांगे जा रहे थे मगर पानी का कहीं दूर दूर तक कोई आसार नजर नहीं आ रहा था अब तप्ती धूप में सारे लोग पसीने में तर हो चुके थे उसमें से कई लोग चक्कर खा के गिरने लगे इतने में किसी ने पीछे से आकर अब्बू तालिक का कपड़ा पकड़ा अब्बू तालिब ने जैसे ही पीछे मुड कर देखा भतीजा मुहम्मद खड़ा हुआ हैं अपने भतीजे को अपने पास देखकर अब्बू तालिब गुस्से से कहने लगे ए मुहम्मद तुम यहाँ पर क्यों आये हो तो ये सुनकर हजरत मुहम्मद सल्लाहो अलैही वसल्लम कहने लगे ए चाचा मुझे भी आने दीजिये ना मैं आऊंगा और उपर वाला पानी बरसा देगा तो चाचा अब्बू तालिब ने गुस्से में कहा हम 32 लोगों जो मक्का के बड़े-बड़े सरदार है हम रात से पानी मांग रहें मगर उपर वाले ने पानी नहीं बरसाया और तुम 9 साल का है और तु उपर वाले से पानी मांगेगा और वो पानी बरसा भी देगा जाओ और जाकर अपनी जगह पर बैठ जाओ तो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद मुस्तफा सल्लाह अलैही वसल्लम पीछे अपनी जगह पर गए और बैठ गए उसके बाद उस 32 लोगों ने फिर से पानी मांगना शुरू कर दिया और ये कहने लगे एक काबा को पैदा करने वाले पानी बरसा दे, एक काबा को पैदा करने वाले पानी बरसा दे इस तरह से दो तीन घंटे और बीट गए मगर पानी नहीं आया और ना ही कहीं पानी आने की कोई उम्मीद नजर आ रही थी इतने में अब्बू तालिब को फिर से किसी ने आकर पकड़ा अब्बू तालिब ने जैसे ही मुड कर देखा कि फिर से मुहम्मद सलल्लाहु अलैही वसल्लम खड़े हैं ये देखकर चाचा अब्बू तालिब फिर से बहुत गुस्सा हुए और कहने लगे ए भतीजे मुहम्मद तु फिर से क्यों आया है ये सुनकर प्यारे नभी हजर्ट मुहम्मद मुस्तफा सलल्लाहु अलैही वसल्लम कहने लगे है चाचा मैं फिर से कोई पानी बानी मांगने नहीं आया हूँ मैं तो आपका पसीना पोचने के लिए आया हूँ आप ﷺ ने अपनी चादर से अपने चाचा अब्बु तालिब का पसीना पोचना शुरू कर दिया यह देखकर चाचा अब्बु तालिब का अपने भतीजे पर प्यार उमड आया और छट से अपने भतीजे को गले से लगा लिया जैसे ही अब्बू तालिब ने गले से लगा या अल्लाह के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद ﷺ फिर से कहने लगे चाचा मुझे आने दो ना मैं एक काम करूंगा, उपर वाला पानी बरसा देगा यह सुनकर चाचा अब्बू तालिब कुछ कहने ही वाले थे इससे पहले ही उन बतेश लोगों में से किसी ने ये बात सुन ली और वो जोर से कहने लगा मक्का के लोगों पानी आ गया तो ये सुनकर सब ने कहा ये पागल पानी कहा आया है यहां तो हम सब गर्मी में मरे जा रहे हैं तु बोलता है कि पानी आ गया है तो वो शक्स कहने लगा मैंने सुना है मुहम्मद कह रहा है कि मैं एक काम करूंगा और पानी आ जाएगा इतना सुनते ही वो लोग कहने लगे ए मुहम्मद आजाओ हा मुहम्मद जल्दी आजाओ डॉट फिर अल्लाह के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद सल्लाहु अलैही वसल्लम काबा के पास आ गए और सबसे कहने लगे तुम लोग यहां पर क्या कर रहे थे तो सब ने कहा हम लोग यहां पर पानी मांग रह थे आप सल्लाहु अलैही वसल्लम ने कहा उस वक्त मैं कहा पर था हमारे पीछे थे आप सल्लाहु अलैही वसल्लम ने कहा जब तुम पानी मांग रहे थे उस वक्त मैं पीछे था अब मैं पानी मांगने आया हूँ तो तुम मेरे पीछे चले जाओ ये सुनकर 32 लोगों में से 20 लोग पीछे चले गए मगर उन में से 12 लोग अड़े रहे और कहने लगे ये 9 साल का बच्चा आगे रहेगा और हम मक्का के बड़े बड़े लोग पीछे रहेंगे तो हमारी नाक कट जाएगी, पीछे नहीं जाएंगे ये सुनकर अल्लाह के नभी सलल्लाहु अलैही वसल्लम ने अपनी चादर उतारी और कहने लगे ये मक्का के लोगों पीछे चले जाओ अगर एक बार मुहम्मद पीछे चला गया तो मक्का में कयामत आ जाएगी, मगर पानी कभी नहीं आएगा इतना कहकर आप सलल्लाहु अलैही वसल्लम पीछे जाने लगे सब लोग तो पहले ही ठक हार गए थे इसलिए जो बीस लोग पीछे चले गए थे उन्होंने आगे वालों से कहा पीछे हो जाओ हमारे बच्चे यतीम हो जाएंगे, हम सब मर जाएंगे फिर वो बारा लोग भी पीछे आकर बैठ गए तो अल्लाह ने बता दिया कि अभी तो मुहम्मद सल्लाहु अलैही वसल्लम की उम्र सिर्फ नौ साल है और मक्का के बड़े-बड़े सरदारों को मुक्तदी बना दिया और मुहम्मद सल्ललाहु अलैही वसल्लम को इमाम बना दिया वो पीछे वाले सब लोग गुस्से थे इसलिए जोर-जोर से कहने लगे ए मुहम्मद अब तो हम लोग पीछे आ गए है अब तो पानी मांग लो ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नभी सल्लालाहु अलैही वसल्लम पीछे मुड़े और कहने लगे ये लोगो तुमने पानी मांगा था इसलिए तुम चाहते हो मैं भी पानी मांगो तो फिर तुम्हारे में और मुझ में क्या फर्क रह जाएगा तो ये सुनकर वो लोग चिल्ला कर कहने लगे ए मुहम्मद तुम क्या मांगोगे बस यही तो तुम देखते जाओ कि मैं क्या करूंगा उसके बाद अल्लाह के प्यारे नभी हजरत मुहम्मद सल्लाहु अलैहिवसलम ने पहली मर्तबा अपना थोड़ा सा चहरा आस्मान की तरफ उठाया तो लोगों ने देखा कि आस्मान में बादल जमा होना शुरू हो गए उसके बाद अल्लाह के नभी ने अपना थोड़ा सा और चहरा आसमान की तरफ उठाया इतने में आसमान से पानी बरसना शुरू हो गया उसके बाद तीसरी मर्तबा अल्लाह के नभी ने अपना पूरा चहरा आसमान की तरफ उठाया तो पूरे मक्का में जोरदार बारिश शुरू हो गई देखते ही देखते हर तरफ पानी-पानी हो गया यह देखकर मक्का के सारे लोग बहुत खुश हुए और बारिश में भीगते हुए या मुहम्मद या मुहम्मद कहते हुए अपने घरों की तरफ दोड़ने लगे इतने में अल्लाह की तरफ से आवाज आई ये मेरे महबूब आपने इतनी ततलीफ क्यों उठाई आपने अपना चहरा आसमान की तरफ क्यों उठाया सिर्फ उंगली का इशारा कर देते तो मैं पानी बर्सा देता सुभान अल्ला कॉमेंट में सुभान अल्लाह लिखे और चैनल सब्सक्राइब कहरें अस्सलाम अलैकूम